आज हमारे पास है RC390 KTM की तरफ से इस वीडियो में कम्प्लीट रिवीव होने वाला है RC390 का और इस वीडियो में जानेंगे हम लोग माइलेज प्राइज और इस गाड़ी के कम्प्लीट फीचर और इस गाड़ी का लुक क्या है वो साही चीज़े आप लोग को पता चलेगा और सबसे पहली बात यह है 233 मॉडल तो भाई नया मॉडल के साथ नया फ्यूचर भी लाउंच हुआ है तो उस आई चीज़े आप लोग को इस वीडियो में पता चलेगा सबसे पहले यहां सामने देखोगे सामने आपको मीरियर के साथ विड्न सेल्ड जो की विजिवल है स्मोकी नहीं है विजिवल है अपना यहां पर हैलोजन लाइट मिल जाएगा यहां पर और आपको यहां पर टर्न इंडिकेशन लाइट मिल जाएगा अब मीरियर आपको यह भी 3 180 है ना 180 डिकरी आपको मीरियर मिल जाएगा आप इसको अपने हिसाब से इसको फोल्ड कर सकत यहाँ से 200m का लेंगे और drafting यहाँ से 320 mm का और एडस्क के बात करेगा Took 230 mm का डिस्क मिल जाएगा और टैर प्रोफाल गात करते हैं त्रइपी की बात practical को आपको दिखाते हैं यहां पर थाеп ज़ guests करनें तो 110 10 कि obt ons were lotta Kia फिल्गें आपको इकाप आपको यहाँ पर रिफ्लेक्टर मिल जाएगा और इस गाड़ी में 390 से है तो इस गाड़ी का पाउर भी बात करोगे तो पाउर 49.42.9 बहुत का पार है और टॉर्क की बात को 37 एनम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है और यहां पे आपको Monoswak अफजर मिल जाएगा तो राइडिंग को काफी बेतर बना देगा शिक्स स्पीड का गेर बॉक्स है यहां पे आपको ब्रेक यहां पे देखने को मिल जाएगा यहां पे अपना फुट्रेस मिल जाएगा और यहां पे एक्जॉस्ट की बात करोगे त टैंक क्यापसिटी की बात कर ऊए थर्टीन पॉइंट नाइन लीटर का टैंक कैपसिटी है और मीटर तो भाई यहां पे अभी उसको भी दिखाएंगे सबसे पहले यहां पे कुछ कांसोल आपको देखने की पंल जाएगे काफी सारे प्लोटूथ कनेक्टिविटी के साथ यहां से आपका सब कुछ वाकी यहां पर देखने को मिल जाएगा और रियर की बात करते हैं तो रियर पर आपको इस तरीके का लुक मिल जाएगा आपको आई सेप का LED बात करोगे मैलेज की बात करोगे तो 25 पर प्राइज की बात करोगे तीन लाग चोहत्तर यहार और यह है टापी स्पीड इसका है 170 का टापी स्पीड यह प्रोडूस कर देता है तो यह है गोरफपूर भूमी आटो मोबाइल गोल घर के पास तो भाई इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं और मीटर भी आप लोग को दिखाते हैं कि मीटर में क्य आप लोग को इसी पार्ट मिल जागा तो भाई अब आप लोग बताना किस वीडियो में यह गाड़ी कैसी लगी और दोहर तेइस वेरिंट है तो काफी सांदार लूप और सामने से भी आपको यहां पर के टीम देखने को मिल जाएगा और यहां से भी यहां पर भी के टीम में कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा वहां से आप कोई भी डाउट होगा तो वहां से आप फूप सकते हैं